नमस्कार, लोकसभा चुनाव स्पेशल मॉर्निंग शो में आपका स्वागत है। आज कुछ खबरों पर चर्चा होगी और मेरे पास जो खासतौर से मेरे व्हाट्सएप ग्रुप के मेंबर्स हैं उनके सुबह सुबह आज मैसेजेस आए, मैंने पढ़े वो मैसेजेस और उन्होंने बड़ी एक वाजिब सी और बड़ी उचित सी बात कही। उन्होंने कहा कि हर्ष भाई, आज तो होली की छुट्टी थी कल, तो आज बहुत सारे लोगों के घर पर अखबार नहीं आए। उन सब का ये कहना था कि हर्ष जी, हमें इस शो का इसलिए भी इंतज़ार रहता है क्योंकि इसमें वो सारी खबरें आती हैं जो अखबार में हमें बहुधा पढ़ने के लिए नहीं मिलती हैं। अब दक्षिण भारत की राजनीति है, उसके बारे में उत्तर भारत के अखबार कुछ नहीं छापते। कलकत्ता में कुछ हो रहा है तो दिल्ली के अखबार में बड़ी मुश्किल से वहाँ खबर मिलेगी। तो मैं कोशिश करता हूँ कि देश के हर हिस्से से जो राजनीतिक गतिविधियाँ लोकसभा चुनाव को लेकर चल रही हैं उनको कवर करने का प्रयास करूं। और इसलिए मैं कोशिश करता हूं कि राज्यवार देखता हूं मैं कि यार आज कुछ कर्नाटक के बारे में भी चर्चा कर लें, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, बंगाल, बिहार, इन सब के बारे में भी चर्चा कर लें। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा सा अपना रूटीन बदलता रहता हूं। अब चूंकि कल अखबार नहीं आए, खासतौर से उत्तर भारत में, मुंबई में आज अखबार आया है, चेन्नई में अखबार आया है और कर्नाटक, बेंगलुरु सब जगह अखबार छपा है। लेकिन ऊपर की तरफ अगर चलते हैं, भोपाल, इससे ऊपर की तरफ, तो यहाँ पर आज अखबार नहीं आए हैं क्योंकि कल होली की छुट्टी थी। जबकि मुंबई में होली की छुट्टी छुट्टी थी एक दिन पहले, तो वहाँ पर कल के अखबार नहीं आए थे। तो क्या हुआ कि बैलेंस हो गया। तो मैंने कल भी LIVE किया था और रोज़ाना हम सुबह LIVE करते ही हैं। और अक्सर आप में से बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि हर्ष जी, आपके व्हाट्सएप ग्रुप का मैं हिस्सा बनना चाहता हूँ। लोग पूछते रहते हैं कि आपके व्हाट्सएप ग्रुप में कैसे जुड़ा जाए। भाई बड़ा सिंपल सा है, ज्वाइन बटन होता है, वहाँ जाइए, सब्सक्राइब बटन के बराबर में ज्वाइन लिखा आएगा, उसको क्लिक करेंगे, मेरी गोल्ड मेंबरशिप लीजिए, उसका स्क्रीनशॉट लीजिए और अपने मोबाइल नंबर के साथ मुझे ईमेल कर दीजिए। मेरी टीम आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर देगी। और वो जो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप होता है वो मेरा पर्सनल ग्रुप है, वरना हमारा जो एक व्हाट्सएप ग्रुप, हमारा जो चैनल भी है व्हाट्सएप पर हमारा, उसको आप नीचे लिंक दिया हुआ उससे सब्सक्राइब कर सकते हैं। लेकिन आप चाहते हैं कि आपका संदेश मुझ तक पहुंचे तो फिर आपको गोल्ड मेंबरशिप लेनी होगी। और आप जैसे ही मुझे ईमेल करेंगे 24 घंटे के भीतर आपको मेरे ग्रुप में मैं ऐड कर लूँगा। आज बात करेंगे Kangana रनौत के बारे में।
Kangana रनौत को लेकर Supriya श्रीनेत ने जो अभद्र टिप्पणी की और जिस तरीके से उन्होंने इंस्टाग्राम पर अपनी पोस्ट डाली और उसके बाद जो बवाल मचा है, उस पर कुछ कहने की आवश्यकता नहीं रही। बहुत सारा कुछ इस पर दो दिन से चल रहा है, कल से ही, कल सारा दिन से चल रहा था, आज भी दूसरा दिन है इसे। लेकिन इसमें दोस्तों एक बात मुझे बड़ी पसंद आई और वो बात सबसे बड़ी मुझे ये पसंद आई कि Kangana रनौत ने जो रिप्लाई Supriya श्रीनेत को किया है, उसने दिल जीत लिया। उन्होंने एक सभ्यता का दायरा बनाकर रखा और बड़ी तमीज से Supriya के साथ Kangana पेश आई और उन्हें बहुत सारे लोगों का सपोर्ट भी मिला है। लेकिन Kangana ने वास्तव में दिल जीत लिया है और अब मुझे लग रहा है कि मंडी लोकसभा सीट, मंडी जिसे छोटी काशी भी कहा जाता है, उसके नाम को बदनाम करने की कोशिश जिस तरीके से कांग्रेस के नेताओं ने की है, वो निश्चित रूप से दर्शाता है कि कांग्रेस himachalpradesh में खासतौर से आज जिस हालत में वो उसी को डिजर्व करती है। लोकसभा चुनावों के बाद सुखविंदर सिंह सुक्खू की सरकार गिर जाएगी, इसमें कोई शक है नहीं। नौ एमएलए टूट चुके हैं, तीन निर्दलीय और छह कांग्रेस के बागी हो चुके हैं। यहां पर बीजेपी आराम से उनकी सरकार को पलट देगी, क्योंकि कांग्रेस के अंदर ही बहुत सारे लोग ऐसे तैयार बैठे हुए हैं जो कांग्रेस को यहां पर बर्बाद कर देना चाहते हैं। और Supriya श्रीनेत ने Kangana रनौत के बारे में जो लिखा, वो कांग्रेस की बर्बादी, उनकी मानसिकता की पहचान है। और मुझे सबसे बड़ा अफसोस ये हुआ, मृणाल पांडे नाम की पत्रकार, इतनी बड़ी लेखिका शिवानी हुई, उनकी बेटी है मृणाल पांडे। बचपन में हम पढ़ा करते थे हिंदुस्तान अखबार की, साप्ताहिक हिंदुस्तान अखबार की संपादक हुआ करती थी, कादम्बनी की संपादक रही और हिंदुस्तान में हमेशा उन पर ये आरोप लगते रहते थे जब वो संपादक हुआ करती थी। मेरे कई पत्रकार साथी उनके साथ काम कर चुके हैं कि वो पहाड़ और प्लेनवाद चलाती हैं अपने अखबार में। उन्होंने अच्छी अच्छी पोस्ट पर पहाड़ के लोग रखे हुए थे क्योंकि वो उत्तराखंड की थी, तो उनके खिलाफ बहुत कुछ चीज़ें चलती रही हैं। और कांग्रेस का अखबार था जो नवजीवन, उसकी अब वेबसाइट भी है, उसका काम कर चुकी हैं। कांग्रेस के समय में प्रसार भारती का उनको काम मिला हुआ था। कांग्रेस की चापलूस रही हैं अव्वल दर्जे की। Kangana रनौत को टिकट मिलने से मृणाल पांडे को क्या दिक्कत हुई है, ये मेरी समझ से बाहर है। चलिए, Supriya श्रीनेत तो प्रवक्ता है कांग्रेस की, उनका तो धर्म है कि नरेंद्र मोदी को गाली दो, बीजेपी को गाली दो, उनके प्रत्याशियों को गाली दो। मृणाल पांडे तो पत्रकार रही है, उनको क्या इसकी आवश्यकता पड़ी थी कि इस तरह की बातें वो सोशल मीडिया पर लिखें। मैं आपको दिखाऊंगा इन सब जो लोगों ने जो किया है और शर्मसार करने वाली चीजें हैं वास्तव में, जिसे कहते हैं कि बेशर्मी तेरा आसरा, ये दिखाता हूं मैं आपको। मृणाल पांडे ने दैनिक जागरण की खबर को कोट करते हुए अपना एक कमेंट किया और ये देखिए सोशल मीडिया पर। Supriya श्रीनेत ने तो ये भी कह दिया कि साहब मेरा जो सोशल मीडिया अकाउंट है बहुत सारे लोगों के पास खुला हुआ है और वो सब लोग उससे यूज करते रहते हैं। बाद में मैंने पोस्ट वो डिलीट कर दी और ये देखिए क्या लिख रहा है, शायद यूँ कि मंडी में सही रेट मिलता है। अब आप क्या समझ सकते हैं, मंडी लोकसभा सेट में लोग मंडी से रेट किस चीज़ का लगेगा? और इन लोगों की सोच देखिए, ये मृणाल पांडे जो है बुड्ढन, इनकी सोच देखिए। मृणाल पांडे, नंदन पत्रिका, इन सब लोगों की देखिए, इनका स्तर देखिए। बड़ी बड़ी किताबों में हम इनको पढ़ा करते थे और ज़रा देखिए ये किस क्या लिख रही हैं। और Supriya श्रीनेत ने लिखा, क्या भाव चल रहा है मंडी में, कोई बताएगा? किस चीज़ का भाव चल रहा है, कोई इनसे पूछिए क्या ये कहना चाहती हैं। और बाद में इसको ये डिलीट करके बकवास करती हुई घूम रही हैं कि साहब ये है, फलाना है, मैंने तो ये कर दिया, मैंने तो वो कर दिया। मैं आपको इनका बयान भी दिखाता हूँ। इसके बाद जो वास्तव में देश देसी भाषा में, यूपी की भाषा में कहते हैं ना कि बाद का जो रंडी रोना है, जिसे कहते हैं ना कि पहले तो आपने गलती कर दी और फिर में आप बाद में रोने लगती हैं। तो जरा सुनिए क्या बोल रही हैं।
उसमें से किसी एक व्यक्ति ने आज एक बेहद घृणित और आपत्तिजनक पोस्ट की। मुझे जैसे ही पता चला, मैंने सर्वप्रथम उस पोस्ट को डिलीट किया, क्योंकि जो कोई भी मुझे जानता है वो अच्छी तरह से जानता है कि मैं कभी भी किसी भी महिला के खिलाफ व्यक्तिगत भद्दी और भोंदी टिप्पणी कर ही नहीं सकती हूँ। मैं इसकी घोर विरोधी हूँ। फिर मैंने जानना चाहा कि आखिर ये कैसे हुआ। तब पता चला कि ट्विटर पर मेरा नाम का दुरुपयोग करके एक पैरोडी अकाउंट चलाया जा रहा है, Supriya पैरोडी के नाम से। वहीं पर ये ऑब्जेक्शनेबल पोस्ट हुआ और वहीं से किसी ने कॉपी पेस्ट करके मेरे फेसबुक और इंस्टा पे डाला। मैं ये पूरी तरह से जानने में जुटी हूँ कि जिन लोगों के पास एक्सेस था उनमें से किस
इनसे ये पूछिए कि इनके फेसबुक और इंस्टा पर किसने कॉपी करके डाला। चलिए पैरोडी अकाउंट इनके नाम का किसी ने बनाया हुआ है, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं कि आखिरकार इनका जो फेसबुक और इंस्टा अकाउंट है वो तो पैरोडी नहीं है, उस पर ये किसने दे दिया? जो इनका इंस्टा अकाउंट है वो ओरिजिनल है जिस पर वो पोस्ट डाली गई है, और अब ये बकवास कर रही है फालतू की।
वहीं पर ये ऑब्जेक्शनेबल पोस्ट हुआ और वहीं से किसी ने कॉपी पेस्ट करके मेरे फेसबुक और इंस्टा पे डाला।
बताइए।
मैं ये पूरी तरह से जानने में जुटी हूँ कि जिन लोगों के पास एक्सेस था उनमें से किसने ये घृणित काम किया। साथ ही मैंने इस पैरोडी अकाउंट को भी ट्विटर को रिपोर्ट किया, क्योंकि ये पहली बार नहीं हुआ है। पहले भी मेरे नाम का दुरुपयोग करके जो हूबहू Supriya श्रीनेत का अकाउंट लगता है, वहां से अनर्गल टिप्पणियां, भ्रमित बातें कही जाती हैं। मैंने सर्वप्रथम इसको ट्विटर को रिपोर्ट किया और इस अकाउंट को भी मैं बंद कराऊंगी जैसे मैंने बाकियों को बंद कराया है। लेकिन मैं यहाँ पे बिल्कुल बोलना चाहती हूँ कि मैं किसी भी सूरत में सार्वजनिक जीवन में भद्दी भोंडी व्यक्तिगत टिप्पणियों के खिलाफ हूं। न मैंने ऐसा कभी किया है और न मैं कर सकती हूँ। विचारधारा की लड़ाई पुरजोर तरीके से, पूरी ईमानदारी से और पूरी मजबूती से लड़ने में मेरा यकीन है महिलाओं के खिलाफ मैं आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग ही नहीं कर सकती हूँ।
तो अब तो चलिए खैर इन्होंने ये बात कहनी शुरू कर दी है, इन्हें बहुत सारे लोगों का विरोध भी झेलना पड़ रहा है। देखिए ये साइना एनसी हैं, उनका बयान आया है, बीजेपी की नेता हैं, जरा ये भी सुन लेते हैं।
It's time we fight stereotypes. Why can't a woman who comes from the film fraternity or the fashion fraternity or any other profession join active public life? It is with the sentiment of wanting to do something good for your country that Kangana Ranaut has chosen to join the Bharatiya Janata Party. And it is an apology of a situation that you have a woman leader from another party trying to stereotype and talk about her body parts. The time has come for us to unequivocally speak up against stereotypes, speak up against women who are typecast to be bad from a particular industry or to be wo to aisi hai and stereotypical comments such as that. The time is to be judged on your work. And in this politics of performance, Prime Minister Modi has given ample opportunities to women from various backgrounds, and the voter is smart enough to judge them on what their convictions are, what their work is, and not on how they look.
चलिए साहब अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं और राजस्थान का रुख करते हैं। देखिए राजस्थान में इस बार एक चुनाव बड़ा दिलचस्प होने जा रहा है, वो है नागौर लोकसभा सीट। हनुमान बेनीवाल जाट लीडर हैं और जयपुर से छात्र संघ के नेता रहे, जयपुर यूनिवर्सिटी से। पिछली बार बीजेपी के सहयोग से चुनाव लड़े थे, इस बार उल्टा हो गया है मामला। इस बार कांग्रेस के सहयोग से यानी कि इंडी अलायंस के सहयोग से वो चुनाव मैदान में है और बड़ी मुश्किल चुनाव में फंस गए हैं। मेरे एक मित्र हैं, मेरी उनसे अक्सर बात होती रहती है और आप लोगों ने ध्यान किया होगा कि हमने राजस्थान चुनाव के समय भी लगातार वीडियोज इस पर बनाए थे। हनुमान बेनीवाल पर हम अक्सर चर्चा करते थे और मेरा मानना है कि बड़े दबंग और बड़े खुले दिल के और बड़े बेबाक टाइप के नेता हैं, लेकिन इस बार मुश्किल में फंस गए हैं। स्वर्गीय नाथूराम मिर्धा जो कांग्रेस के इतने बड़े नेता रहे हैं वहां पर, उनकी बेटी ज्योति मिर्धा को बीजेपी ने इनके सामने उतार दिया है और बड़े राजनीतिक घराने से आती हैं। इस मिर्धा फैमिली का, जाट फैमिली है, इनका विरोध करते रहे हैं हनुमान बेनीवाल हमेशा वहां पर नागौर से, और बड़ी सफलता उन्हें हासिल, अपनी पार्टी भी बना रखी है उन्होंने, राजस्थान लोकतांत्रिक क्या है वो, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी आरएलपी, और इनके कुछ विधायक भी पहले जीते थे, लेकिन इस बार बड़ा मजेदार हुआ प्रकरण। दरअसल क्या हुआ कि कृषि कानूनों के मुद्दे का बहाना बनाकर हनुमान बेनीवाल एनडीए से अलग हो गए और इन्होंने कहा कि हम एनडीए से अलग हैं। इनके लिए जो है, अब इन्होंने जो विधानसभा चुनाव है वो लड़ा, सांसद रहते हुए नवंबर में पिछले साल जो चुनाव हुए विधानसभा के राजस्थान के, वो भी वो इन्होंने लड़ा और विधायक बन गए। और विधायक बनने के साथ साथ ये बड़ी मुश्किल से विधायक बने।
जी हाँ, मुश्किल से इन द सेंस विधायक इसलिए बने क्योंकि इनकी पार्टी के पहले दो तीन विधायक हुआ करते थे, इस बार ये अकेले खुद जीत पाए और इन्हें उम्मीद ये थी कि फिर से कांग्रेस की सरकार राजस्थान में बनेगी और उसमें अशोक गहलोत मुझे मंत्री बना लेंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं सका और बड़ी मुश्किल से तो जीत पाए हैं। अब इन्होंने लोकसभा सीट से इस्तीफा दे दिया था, एमएलए बनने के बाद आपको देना ही पड़ता है। अब उन्होंने देने में कोई दिक्कत थी नहीं क्योंकि दो तीन महीने के बाद फिर से चुनाव आ रहा है, अब फिर से राजस्थान में चुनाव होगा, लोकसभा का चुनाव हो रहा है। उनके सामने बड़ी मुश्किल है कि इस बार जीत पाएंगे या नहीं। कुछ लोगों का कहना है कि ज्योति मिर्धा के सामने वो बड़ी मुश्किल वाले चुनाव में फंसे हुए हैं। ओम बिरला लोकसभा के स्पीकर, राजस्थान की बात चल रही है तो राजस्थान से ही एक और खबर है। ओम बिरला जो लोकसभा स्पीकर हैं वो भी इस बार टफ फाइट में फंस गए हैं और टफ फाइट में इसलिए फंस गए हैं क्योंकि उनके सामने कांग्रेस ने उस शख्स को प्रत्याशी बना दिया है जो कभी वसुंधरा राजे, जो बीजेपी की मुख्यमंत्री रही हैं, उनके करीबी रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं प्रहलाद गुंजाल की। प्रहलाद गुंजाल जो हैं वो दो बार के एमएलए रहे हैं, बीजेपी में हुआ करते थे और अभी कुछ दिन पहले ही उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन की है और उन्हें अशोक गहलोत ने प्रत्याशी बनवा दिया है। यहाँ से कोटा से दो बार एमएलए रहे हैं। लेकिन ये जो अभी चुनाव हुआ था विधानसभा का अभी हाल ही में नवंबर में, उस चुनाव को वो हार गए थे। जयपुर की तो कहानी आपको पता ही है, सोशल मीडिया पर चली रही है। बीजेपी ने मंजू शर्मा को, owisi प्रत्याशी हैं, उनको टिकट दिया है और उनके सामने कांग्रेस ने सुनील शर्मा को मैदान में उतारा था। लेकिन हमारे जो संजय दीक्षित जी हैं जयपुर डायलॉग वाले, उनके साथ उनके जयपुर डायलॉग के मंच पर सुनील शर्मा कई बार जा चुके हैं और उसके साथ उनके संगठन के साथ जुड़े भी रहे हैं जयपुर डायलॉग के साथ। तो इसे लेकर कांग्रेसियों ने मुद्दा बना लिया और सुनील शर्मा का टिकट कटवा दिया। अब वहां से प्रताप सिंह खचरियावास को टिकट दिया गया है, जो मेरा मानना है कि चार पांच लाख वोटों से हारने वाले हैं। मेरी संजय जी से बात हो चुकी है, उनका कहना है कि खाचरियावास जो है बुरी तरह से हारने वाले हैं, सुनील शर्मा तो फिर भी बढ़िया चुनाव लड़ते। खैर कोई बात नहीं, कांग्रेस का जो समय है, चक्र है, वो उल्टा ही घूम रहा है, तो उनके साथ ऐसा ही होता रहता है। दक्षिण भारत की तरफ एकदम से रुख करते हैं। आप लोगों से निवेदन है कि क्वेश्चंस अपने डालते रहिए, फिर आप लोग शिकायत करते हैं मैं आपके क्वेश्चंस नहीं लेता हूं। तो आप लोगों से निवेदन है कि अपने सवाल डालते रहें, क्योंकि सवाल जवाब का सिलसिला अचानक ही मैं शुरू कर दूंगा और फिर आप कहेंगे कि मेरा क्वेश्चन आपने लिया नहीं। कर्नाटक के बारे में एक बड़ा दिलचस्प डेवलपमेंट हुआ है। आपको याद होगा कि रविवार को बीजेपी ने अपनी लिस्ट जारी की 111 प्रत्याशियों की, इसमें कर्नाटक के भी कुछ टिकट थे।
और सबसे बड़ा झटका लगा है सुमालता अमरीश को। सुमालता अमरीश को मैं आपको दिखाता हूं। सुमालता अमरीश जो है वो कन्नड़ फिल्मों की हीरोइन रही हैं, साठ साल की हैं। और मिथुन की एक फिल्म आई थी स्वर्ग यहाँ नरक यहाँ, क्या नाम था उसका, आ, वो उन उसमें हीरोइन थी। कई और फिल्मों में वो नाइन्टीज़ के दशक में फिल्मों में आती रही हैं। उनका टिकट नहीं किया है और बीजेपी ने ये सीट दे दी है जेडीएस को, जिनके साथ वो गठबंधन में गए हैं। ये हैं सुमालता अमरीश। आप लोगों ने अगर इन्हें देखा हो, बहुत फिल्मों में आती रही हैं। और अमरीश हुआ करते थे कन्नड़ फिल्मों के स्टार और तीन बार यहाँ से सांसद रहे मांड्या सीट से 98, 99 और 2004 में। और ये निर्दलीय लड़ी थी पिछली बार, बीजेपी का इनको सपोर्ट रहा है। इनको इस बार उम्मीद थी कि बीजेपी मुझे प्रत्याशी बना देगी और इनका जीतना आसान हो जाएगा। पिछली बार इनके लिए फिल्मों के, कन्नड़ फिल्मों के स्टार्स हैं दर्शन और यश, उन्होंने प्रचार किया था तो सुमालता जीत गई थी और इनके पति की सीट थी ये, तो यहाँ से तो इनका जीतना वाजिब भी था। इस बार फंस गई है क्योंकि जेडीएस को सीट ये दे दी है, तो इनके सामने बड़ी दिक्कत है कि करें तो क्या करें। वैसे मैं आपको बताऊं कि जो मांड्या सीट है, मांड्या सीट पर आपको ध्यान होगा कि 2014 में यहां से प्रत्याशी थी दिव्या राम्या स्पंदना, राम्या दिव्या स्पंदना कांग्रेस के सोशल मीडिया सेल की हेड थी। 2013 में यहां पर एक उपचुनाव हुआ था, उसमें जीतकर सांसद बन गई थी, लेकिन 2014 का जब चुनाव आया तो उसमें हार गई। उनकी वीडियो बड़ी वायरल हुई थी कि वो सोशल मीडिया के जो वॉरियर्स हैं कांग्रेस के, उनको ट्रेंड कर रही हैं कि मोदी को कैसे गालियां देनी है। वो भी फिल्म अभिनेत्री रही हैं, चुनाव हार गई। आज कोई उन्हें पूछ नहीं रहा कि वो कहां पर है, कोई नहीं जानता उनको। तो मांड्या सीट जो है बड़ी बेरहम है और 2004 से जब अमरीश अंतिम बार यहाँ से सांसद रहे थे, उसके बाद से ये सीट जो है ऐसी रही है कि यहाँ कोई टिकट रिपीट, मतलब कोई प्रत्याशी दो चुनाव लगातार नहीं जीत सका है। और सुमालता अमरीश का तो टिकट कट ही गया है। अब उनकी खबरें छप रही हैं, वो कह रही हैं कि मुझे कुछ अपना डिसीजन लेना होगा, मुझे आने वाले समय के बारे में सोचना होगा। और देखिए, येदियुरप्पा से भी पिछले दिनों सुमालता मिली थी और उन्हें पूरी पूरी उम्मीद थी कि इनके प्रति पार्टी सहानुभूति की नज़र रखेगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। एक खबर दोस्तों हैदराबाद के बारे में भी जरूर चर्चा करना चाहूंगा। हैदराबाद से असदुद्दीन owisi जो है वो लगातार सांसद है 2004 से, आप सब जानते ही हैं। उनके पिताजी भी यहाँ से बड़े नेता रहे हैं और ए I am I am जो इनकी पार्टी है वो मुसलमानों के बीच में उसका अच्छा खासा रुतबा और पहचान है। असदुद्दीन owisi भी इस बार मुश्किल में फंस सकते हैं।
इनके सामने रविवार को बीआरएस, जो तेलंगाना की सबसे प्रमुख पार्टी रही है केसीआर की, उन्होंने टिकट डिक्लेयर किया। और मैं आपको बता दूं कि तेलंगाना में सत्रह लोकसभा सीटें हैं, केवल यही एक सीट बची हुई थी जिस पर बीआरएस ने अपना कैंडिडेट अब तक डिक्लेयर नहीं किया था और यहाँ तेरह मई को मतदान होना है। बीजेपी ने यहाँ से एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है यहाँ का, उसकी मालिकान में से एक हैं माधवी लता, उनको प्रत्याशी बनाया है। क्लासिकल डांसर भी हैं माधवी लता और सोशल वर्क भी बहुत बढ़िया करती रहती हैं। तो कांग्रेस का अभी टिकट शायद यहाँ डिक्लेयर नहीं हुआ। वैसे चर्चा यह है कि सुप्रीम कोर्ट की वकील हैं तबस्सुम, उनको यहाँ से टिकट दिए जाने के बारे में चर्चा चल रही है। तो असदुद्दीन owisi जो है तकड़ी फाइट में फंस सकते हैं, तबस्सुम उनकी मुस्लिम वोट काट सकती हैं और अगर बीआरएस या बीजेपी के प्रत्याशी अपना प्रभाव जमाने में सफल रहे तो हो सकता है कि फाइट तकड़ी हो जाए, एक तरफा फाइट नहीं रहे और चार कोण वाला मुकाबला असदुद्दीन owisi को इस बार फेस करना पड़े। आईपीएल के बारे में भी एक खबर है दोस्तों, आपको याद होगा कि आईपीएल चल रहा है और पहला पहले चरण का मतदान होगा 19 अप्रैल को। उससे पहले आईपीएल लगभग 50 परसेंट हो चुकी होगी, क्योंकि आईपीएल का अभी जो शेड्यूल जारी हुआ था, कार्यक्रम पूरा, वो केवल आधा ही जारी हुआ था, क्योंकि ये बीसीसीआई को पता था, जय शाह को भी पता ही होगा कि अप्रैल मई में जो है लोकसभा चुनाव होने हैं, तो उन्होंने इस तरीके से प्लानिंग की थी कि अप्रैल तक का शेड्यूल कर लेते हैं फाइनल, और उसके बाद जैसे लोकसभा चुनाव डिक्लेयर होंगे तो उनके अनुसार तिथियां फाइनल कर ली जाएंगी। अब चूंकि तमिलनाडु में 19 अप्रैल को ही चुनाव हो जाना है, तो आईपीएल का फाइनल खेला जाएगा 26 मई को चेन्नई में। और ये ऐसा नहीं है कि केवल चुनावों की वजह से ये कार्यक्रम तय किया गया है। दरअसल होता क्या है कि आईपीएल में जो विनर टीम होती है, पिछले साल चेन्नई सुपर किंग ने ये जीता था, तो विनर टीम को पहला और फाइनल मैच होस्ट करने का मौका दिया जाता है, तो इसलिए आज से चेन्नई में होना है। लेकिन दो प्लेऑफ मुकाबले भी होते हैं, वो अहमदाबाद में होंगे 21 और 22 मई को, और एक सेकंड जो क्वालिफायर होता है फाइनल के लिए, जो टीम फाइनल होती है, वो 24 तारीख को चेन्नई में ही होगा। तो यानी कि 26 मई को फाइनल और सेकंड क्वालिफायर क्वालिफायर 24 मई को चेन्नई में, और अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जो दो प्लेऑफ मुकाबले होंगे वो 21 और 22 मई को होंगे। तो इस तरीके से ये रिशेड्यूल ये बीसीसीआई ने कल ही जारी किया है आईपीएल का लोकसभा चुनाव की वजह से। वैसे इससे पहले बताऊं कि ये बहुत दिनों के बाद हो रहा है कि चुनाव के समय में आईपीएल यहाँ हो रही है, वरना दुबई में हो जाती थी। और अभी कोविड के कारण भी दुबई में ये आयोजित की गई थी। और आप सब लोग जानते ही हैं कि इससे पहले 2004-2009 में भी इसको शिफ्ट कर दिया गया था, साउथ अफ्रीका में एक बार आयोजित की गई थी। आपको ध्यान होगा तब ललित मोदी के समय में भी एक बार ये साउथ अफ्रीका में आयोजित की गई थी। तो आईपीएल जो है बहुत एक प्रीमियम फ्रेंचाइजी है india की और इसमें ज़बरदस्त रेवेन्यू सरकार को मिलता है। तो सरकार ने ये सोचा होगा कि यार चुनाव की वजह से इसको बाहर नहीं भेजा जाना चाहिए, क्योंकि अगर इससे पैसा खर्च हो रहा है तो वो यहीं के लोगों को मिलना चाहिए। क्यों बेकार दुबई के स्टेडियम को, उनको किराए को, उन सबको दिया जाए और वहां पर भारत के दर्शक मैच भी नहीं देख सकते। तो जो टिकट का रेवेन्यू है वो भी भारत में मिलेगा, टैक्स भी सरकार को मिलेगा। इसलिए ये बढ़िया फैसला है बीसीसीआई का कि इसको बाहर शिफ्ट नहीं किया गया, लोकसभा चुनाव के हिसाब से इसको रिशेड्यूल किया गया है। राहुल गांधी बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं। रविवार को भारतीय जनता पार्टी ने 111 प्रत्याशियों की जो अपनी सूची जारी की, उसमें राहुल गांधी के सामने Wayanad से उन्होंने के सुरेंद्रन को प्रत्याशी बना दिया है। के सुरेंद्रन केरला में बीजेपी के अध्यक्ष हैं। हालांकि उनके बारे में खबर ये थी, उनका ये कहना था कि मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता हूं, लेकिन उनको चुनाव लड़वाया गया है। नरेंद्र मोदी, अमित शाह, सभी लोगों ने ये कहा कि भाई आपको चुनाव लड़ना चाहिए और पार्टी के आप सबसे सीनियर लीडर हैं यहाँ पर, तो आपको चुनाव लड़ना चाहिए। वैसे मैं आपको बता दूं कि यहाँ त्रिकोणीय मुकाबला हो सकता है सुरेंद्रन के आने से। हालांकि सुरेंद्रन ने दावा कर दिया है कि राहुल गांधी का जो अमेठी में हाल हुआ था 2019 में, वही Wayanad से होने वाला है। और 4-5 लाख मुस्लिम आबादी है, काफ़ी क्रिश्चियन आबादी है। ऐसे में बीजेपी अपनी पोजीशन कैसे बना पाएगी, बड़ा सवाल है, क्योंकि सीपीआई की कैंडिडेट हैं एनी राजा, क्रिश्चियंस उनके साथ भी जाएंगे, मुस्लिम्स राहुल गांधी की तरफ जा सकते हैं। तो ये बड़ा पेचीदा सा चुनाव मुझे लग रहा है कि यहाँ पर होने जा रहा है। और अगर त्रिकोणीय मुकाबला हुआ तो राहुल गांधी के लिए पिछली बार जो चार साढ़े चार लाख वोटों से जीत गए थे, इस बार उतने बड़े मत से जीत पाना संभव नहीं होगा। बीजेपी ने इस सीट पर सबसे देर से टिकट का ऐलान किया और इसको लेकर अटकलें भी चल रही थी कि कौन प्रत्याशी होगा। किसी का तो यह कहता कि किसी बड़े स्टार को, फिल्म स्टार को यहां से उतारा जा सकता है, लेकिन अंत में यही तय किया गया कि के सुरेंद्रन जो यहाँ के अध्यक्ष हैं उनको मैदान में उतारा जाए। सवाल लेने का सिलसिला शुरू कर रहा हूं दोस्तों, सवाल डालने शुरू कीजिएगा आप लोग, फिर मत कहिएगा कि मेरा सवाल नहीं लिया, मेरा सवाल नहीं लिया। और Super Chat दे दी है, गोल्ड गोल्डी बरार साहब का सवाल आया है, पहले इसी को ले लेते हैं। harsh भाई, Kangana Ranaut and Arun Govil, but why waste tickets by giving them to celebrities, don't you think genuine candidate should have been given? बिल्कुल एब्सोल्युटली एग्री हूं आपके साथ। ये सीटें तो वैसे भी वो सीटें थी जो बीजेपी का कैंडिडेट कोई भी जीत सकता था। अपना कैडर है, अपना जो अपने कार्यकर्ता हैं उनका आपको सम्मान करना चाहिए। और देखिए मेरठ के टिकट से तो मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूं। अरुण गोविल का मेरठ से ये कहा जा रहा है कि उनका पैतृक पुराना जुड़ाव रहा है यहाँ से, तो मुझे मुझे नहीं लगता कि साहब कोई दिक्कत उनके सामने आने वाली है, क्योंकि अरुण अरुण गोविल जो है वो वैसे तो भगवान राम का उन्होंने रोल प्ले किया था रामायण में, सभी में लोकप्रिय हैं, लेकिन ये दुर्भाग्य होगा मेरठ के लोगों का कि एक ऐसे व्यक्ति को यहाँ का रिप्रेजेंटेशन मिल रहा है जिस, जिसने कभी भी यहाँ एक्टिवली कोई वर्क नहीं किया। और मेरठ पश्चिमी उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण सीट है। यहाँ से जो अभी सांसद थे राजेंद्र अग्रवाल साहब, और बड़े जनमेन और बड़े सीधे और पार्टी के छोटे से कार्यकर्ता से ऊपर उठ के आए व्यक्ति थे, तीन बार सांसद रहे। मेरा तो मानना था कि उम्र उम्र सब चीजें देखी जाती है, तीन बार सांसद रहे हैं, चौथी बार भी उनको टिकट दे दिया जाना चाहिए था। तो वास्तव में मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ। Kangana रनौत को अगर चुनाव लड़वाना था तो महाराष्ट्र में किसी ऐसी सीट से चुनाव लड़ाते जो टफ सीट है। केवल इसी वजह से कि वो मंडी की रहने वाली हैं और यहाँ की पैदाइश है उनकी, हिमाचल प्रदेश की रहने वाली है, इसलिए उनको यहाँ से टिकट दे दिया गया, इसे मेरी समझ से नहीं आया। कृष्ण कुमार उपाध्याय कहने के मृणाल पांडे भी वामपंथी विचार की है। वामपंथी विचार के ही तो लोग कांग्रेस को सपोर्ट करते हैं। एक समय हुआ करता था कि वामपंथी और कांग्रेसी आमने सामने हुआ करते थे, लेकिन आज देखिए राहुल गांधी के सलाहकार जो है वो सारे के सारे वामपंथी हैं, वो सीताराम येचुरी की मानते हैं। और कुछ और कमेंट्स ले लेता हूं। harsh भाई, do you seriously think that anyone is going to take it? It's absolutely unimaginable. How can anyone put such an objectionable post on personal page? किसी को पागल बना रही है ये। ये तो बात मैं सही कह रहा हूँ, मैं तो लगातार कह रहा हूँ, मैंने सोशल मीडिया पर भी लिखा है कि आप अपने फेसबुक और इंस्टाग्राम अकाउंट का एक्सेस दूसरे को किसी को कैसे दे सकते हो। ये Supriya श्रीनेत झूठ बोल रही हैं और इनसे गलती हुई है निश्चित रूप से। अ, मेरा तो मानना है कि इन्होंने पोस्ट किया होगा और फिर जब उसका इन्होंने देखा, कॉन्सिक्वेंसेस देखे होंगे कि उसके दुष्परिणाम सामने सामने आने लगे हैं, तो मुझे लगा कि उन्होंने फिर बाद में डर के मारे ये डिलीट कर दिया। लेकिन कुछ भी हो, Kangana रनौत के चुनाव को इन्होंने इतना हाइप दे दिया है कि अब वहां जनता उमड़ उमड़ कर Kangana रनौत के समर्थन में मतदान करेगी, इतना तो तय नजर आ रहा है। और आप सब लोगों से निवेदन है कि आप भी पूरे जोश के साथ हमारे इस सुबह के शो के साथ जुड़ा कीजिए रोजाना। और देखिए 26-25 मिनट हो गए हमें लगातार बात करते हुए और कम से कम 8-10 बड़ी-बड़ी खबरों पर हमने चर्चा कर ली है, कुछ कमेंट भी हमने आप लोगों के लिए। तो कल फिर सुबह शो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।